तो दोस्तों अगर आप अपने smart tv में GeoFiber Setup Box लगा करें रखेंगे हैं और GeoFiber Setup Box के साथ जो आपको वहाँ पर रिमोट मिला है और साथ में smart tv के जो आपको रिमोट मिला है तो आपने देखा हुगा कि δोनों remote अगर आपको यहाँ पर glare हो जाता है होता है कि जो फाइवर के जो setup box का जो remote है उस remote से अगर आप वहाँ पर volume बढ़ाते हैं और साथ में अगर आप smart tv का जो आपको remote मिला उससे volume बढ़ाते हैं तो दोनों में आपने देखा होगा कि same volume वहाँ पर work करता होता है कि यह दोनों remote pair हो जाता है और pair होने के चलते क्या होता है कि आप किसी भी remote से य जैसे unfair कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में clear करने वाला हूँ तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा अन तक देखिएगा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe like को share जरूर कर दीजेगा सबसे पहला काम तो आपको क्या करना है कि जियो setup box को smart tv से connect कर लेन है और जियो setup box का जो remote है उस remote को आपको यहां पर निकाल लेना है साथ में आप यहां पर देख सकते हैं मेरे पास tv का remote है और यह दोनों remote यहां पर पे पेर हो चुका है पेर होने के बाद क्या problem मिलती है वो मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे आप जियो setup box से volume को बढ़ाई आपको यहां पर सेम देखने को मिल जाता है मैं आपको फिर से यहां पर दिखा देता हूँ यह दोनों remote का अगर volume को मैं यहां पर control करूंगा तो सेम यहां पर percentage बढ़ता है दोनों का UI में आपको कोई भी changing देखने को नहीं मिल रहा है तो कैसे change करना है कैसे आप unpare कर सकते है चलिए वो मैं आपको बता देता है तो आपको क्या करना है जियो setup box का जो आपको यहां पर remote दिख रहा है उस remote में आप देखेगा एक आपको की देखने को मिलेगा जिसमें लिखाओ नजर आएगा यू एन आई भी जिसका मतलब होता है universal remote यह आप देख सकते हैं यह यहां यहां पर दिख रहा है इसको आपको क्या करना है एक बार टैप कर देना है बस एक बार आपको यहां पर दबा देना है और दबाने के बाद अब आप यहां पर देखे इस remote से अगर मैं यहां पर भोलूम को बढ़ाओंगा या घटाओंगा तो इसका युगाई पूरा आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको remote वाला भूलम देखने को मिलेगा तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो comment करके जरूर बताईएगा वीडियो अच्छा लगे तो चाइनल को subscribe like और share जरूर कर दीजेगा